नमस्कार दोस्तों, यदि आपकी राशि तुला राशि है और आपके जीवन में विवाहित जीवन को लेकर या फिर दाम्पत्य जीवन को लेकर बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं, यदि आप चाहते हैं कि आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी परेशानी ना हो और आपके दाम्पत्य जीवन सुख में रहे, तो उसके लिए भगवान गणेश की पूजा करें। भगवान गणेश की पूजा करने के लिए उनकी प्रतिमा शक्ति विनायक की लीजिए। यदि आप शक्ति विनायक की प्रतिमा लेते हैं और अपने घर पर ही उनकी पूजा अध्ययन करते हैं तो ज़रूरी है कि आप भगवान गणेश की पूजा के साथ साथ उनके इस मंत्र का उच्चारण भी करें। और मंत्र है ओम ह्रीं ग्रीम ह्रीं। इस मंत्र का उच्चारण आपको एक सौ आठ बार करना है। यदि आप चाहते हैं कि आपके दाम्पत्य जीवन में कोई भी परेशानी ना आए या फिर संतान को लेकर भी कोई प्रॉब्लम ना रहे, तो उसके लिए ज़रूरी है भगवान गणेश की प्रतिमा की पूजा करना और प्रतिमा भी शक्ति विनायक ही ले, ताकि आपके जीवन में जितनी भी परेशानियां हो रही हैं वह जल्दी ही उनका हरण कर लें, ताकि आपके जीवन में कोई भी परेशानी ना रहे। यदि आप चाहते हैं कि अपने जीवन में सुख में रहें और अपने जीवन में वह सारी उपलब्धियां प्राप्त करें जिसकी आप चाहत रखते हैं, तो ज़रूरी है कि गणेश भगवान की पूजा ज़रूर करें। जब भी आप अपने घर से शुभ कार्य के लिए जा रहे हैं तो गणेश भगवान की ही आगे सर झुकाकर और उनको रोली टिका कर कर आप निकल सकते हैं, ताकि आपके कार्य में कोई भी असफलता आपको ना मिले। तो ये है तुला राशि वाले भगवान गणेश की प्रतिमा की पूजा कैसे करें और किस मंत्र का उच्चारण करें। मेरी इस Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।